कुछ देर पहले मैंने वैश्वीकरण के संबंध में बात करते हुए आपको ये कहा था कि वैश्वीकरण का सामान्य संबंध हम आर्थिक मुद्दे से देखते हैं। और सच्चाई तो ये भी है भी कि इसका अधिकतर जो प्रकरण है, संबंध है, वो आर्थिक मुद्दे से ही है। लेकिन इसका अर्थ ये भी है कि इसके कुछ अन्य आयाम भी हैं, कुछ अन्य पहलू भी हैं। सामान्यतया वैश्वीकरण की धारणा में जो अन्य आयाम हैं, उसमें पहला है व्यापार। व्यापार से अर्थ है कि बिना किसी बाधा के, बिना किसी दिक्कत के, कठिनाई के कैसे एक दूसरे के साथ बेहतर व्यापारिक संबंध बनाए जाएँ, वस्तुओं का आदान प्रदान सरल किया जाए और जिस कुछ किसी तरह की बाधा आती हो तो उसे कैसे दूर किया जाए। ये व्यापार से जुड़ा आयाम। दूसरा है तकनीकी प्रवाह। तकनीकी प्रवाह अर्थात नॉलेज, ट्रांसफ़र ऑफ़ नॉलेज, ज्ञान का प्रसार। एक जगह यदि कुछ नॉलेज, कुछ नई चीज़ डेवलप हुई है, नई सोच डेवलप हुई है, नई सॉफ्टवेयर ईजाद यदि हुआ है, तो वह दूसरी जगह त्वरित गति से पहुँच जाए। आधुनिक प्रौद्योगिकी, इसका निर्बाध प्रवाह संभव हो और इसकी संभवता को बढ़ाने के लिए एक ऐसा वातावरण बनाया जाए जिसमें अवरोध ना हो। यह हो गया दूसरा आयाम। तीसरा और सबसे महत्वपूर्ण है, वह है पूंजी का प्रवाह। पूंजी के प्रवाह से मायने हैं कि विभिन्न देश स्वतंत्र रूप से अपने यहाँ की मुद्रा को दूसरे देशों की मुद्रा से बदल सकें और उसमें किसी भी तरह की बाधा ना आए। इस सरल प्रवाह को संभव बनाने के लिए आवश्यक परिस्थितियों का निर्माण करना, ये वैश्वीकरण का एक आयाम है। अर्थात पहले तीन बिंदु जो हम दो देखे, तीनों बिंदुओं में एक चीज आपने पाई है, परिस्थितियाँ। ऐसी स्थितियों का निर्माण करना जो आदान प्रदान में सहूलियत प्रदान करे। चौथा आयाम है श्रम का प्रवाह। इसमें भी वही बात है, निर्बाध प्रवाह श्रम। श्रम से तात्पर्य क्या है? लेबर। जब हम फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन की बात करते हैं, जिसे अंग्रेजी में फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन कहते हैं, तो चार तत्व इसके रहते हैं, लैंड, लेबर, कैपिटल और ऑर्गेनाइजेशन। इनके बीच के संबंध जो हैं, इन चार फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के बीच के संबंध, इन संबंधों में किसी भी तरह का व्यवधान ना हो और दूसरे देशों के साथ इनके आदान प्रदान में सरलतम मार्ग हो, न्यूनतम बाधाएँ हों तो वैश्वीकरण की प्रक्रिया की ओर हम बढ़ते हैं। श्रम के बाद अंतिम है मानव एकता, सामाजिक और सांस्कृतिक संबंध। इन संबंधों का प्रश्रय देते हुए हम भाईचारे की भावना, मानव एकता की भावना, इसको प्रोत्साहित करते हैं इस वैश्वीकरण की प्रक्रिया में। इन पाँचों आयामों पर हम विस्तार से आगे बात करेंगे इस बात को समझने के लिए कि पूंजी के प्रवाह से क्या मायने हैं और उसके लिए क्या उचित वातावरण है, व्यापार के आवाजाही के क्या मायने हैं और उसके लिए किस तरह की परिस्थितियाँ निर्मित हों। पर फिलहाल आपको ये समझना है ये पाँच आयाम जो अभी हमने हमने देखे। संक्षेप में वैश्वीकरण जो है वो राष्ट्रों की सीमाओं से परे होता है। विमल जालान जी के शब्दों में जैसा मैंने बताया, स्वहित को छोड़कर परहित को प्राथमिकता देना, अपने देश अपने राष्ट्र के हित को छोड़कर वैश्विक हित को सर्वोच्च स्थान देना, यही वैश्वीकरण है। राष्ट्र की सीमाओं को पार कर आर्थिक लेन देन की प्रक्रियाओं, उनके प्रबंधन और उनके मूवमेंट में सरलता लाना, देश की अर्थव्यवस्था का वैश्वीकरण, विकासशील देशों जैसे भारत को नई चुनौतियाँ और नए अवसर प्रदान करता है। इस बात को हम यहाँ पर नोट कर लें, क्योंकि ये एक बहुत महत्वपूर्ण बिंदु होता है। उदाहरण के लिए यदि मैं छत्तीसगढ़ की बात करूँ तो छत्तीसगढ़ के एक क्षेत्र में हीरा पाया जाता है। छत्तीसगढ़ निवासियों के लिए संभवतः हीरा उतना उपयोगी तो नहीं है, लेकिन हीरे के उत्पादन और इसके निर्यात से छत्तीसगढ़ का बहुत विकास हो सकता है। इसकी, इस विकास की जो प्रक्रिया है उसमें वैश्वीकरण शामिल है। अर्थात छत्तीसगढ़ सरकार को ये देखना होगा कि कैसे हीरे की उपलब्धता से ज़्यादा से ज़्यादा इस क्षेत्र का विकास किया जा सकता है। अर्थात मार्केट कौन सा है विश्व में जहाँ हमारा हीरा बेचा जा सकता है, मार्ग कौन सा है जहाँ से हमारा हीरा भेजा जा सकता है, प्रबंधन व्यवस्था कैसी होगी जो सुनिश्चित करे कि हीरे का व्यापार समुचित तरीके से, लाभदायक तरीके से हो। अब ये मार्ग, मार्केट और प्रबंधन, इसको वैश्विक व्यवस्था से जोड़ना, ऐसी व्यवस्था से जोड़ना जिससे ये तीनों कार्य सरल हो जाएँ, यही वैश्वीकरण है।
इसके अलावा जब वैश्वीकरण की प्रक्रिया से सभी देश जुड़ रहे हैं तो स्वाभाविक रूप से प्रतिस्पर्धा भी हो रही है। एक विकासशील देश जिस चीज़ का उत्पादन कर रहा है, दूसरा विकासशील देश भी उसके उत्पादन से लाभ कमाना चाहता है। दूसरी ओर एक विकासशील देश जहाँ अपने किसी उत्पाद का निर्यात करना चाहता है उचित कीमत पर, दूसरा देश भी उससे पीछे क्यों रहेगा, वह भी निर्यात चाहता है। सो वैश्वीकरण का एक और पहलू है प्रतिस्पर्धा, बढ़ती प्रतिस्पर्धा। इस बढ़ती प्रतिस्पर्धा को अंतर्राष्ट्रीय स्पर्धा की चुनौती का सामना करने के लिए अपने आप को देशों को तैयार रहना पड़ेगा, तैयार करना पड़ेगा। भारत भी इसमें बहुत सुचारू रूप से सोच विचार के साथ अपने को अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था में जोड़ रहा है और इस जोड़ने की प्रक्रिया में उसकी जो दिक्कतें आ रही हैं उसका अध्ययन इसके बाद होगा। वैश्वीकरण की यदि बात करें तो प्रमुख विशेषताएँ क्या होंगी? देश की व्यवस्था को अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के साथ जोड़ना, जैसा मैंने बताया अपने हित को छोड़कर विदेशी हित से जोड़ना, इसे कहते हैं इंटीग्रेशन। इसे कहते हैं इंटीग्रेशन अर्थात एकीकरण। एकीकृत करने का, सामंजस्य बैठाने की प्रक्रिया, ये पहली विशेषता। दूसरी विशेषता, वही चार बातें जिनके बारे में मैंने पूर्व में बताया, पूंजी, सेवा, तकनीक और इसके अलावा सिद्धांत। इनका विदेशी पद्धति से, विदेशी सिस्टम से इनको अपने को जोड़ लेना, ये इसकी दूसरी विशेषता है। और ऐसा जोड़ते हुए सुनिश्चित करना कि मार्ग में किसी तरह की बाधाएँ ना आए, और ये बाधाओं से तात्पर्य है एक्सचेंज में बाधा ना आए, आदान प्रदान में बाधा ना आए। तीसरी विशेषता, बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ। पहले क्षेत्रीय कंपनियाँ होती थी, विस्तार होते होते राष्ट्रीय कंपनियाँ हुई, और अब बहुराष्ट्रीय कंपनियों की बात होती है, जिसे अंग्रेजी में कहते हैं मल्टीनेशनल कंपनीज। आज मल्टीनेशनल कंपनीज का अंबार लगा हुआ है। ऐसी कंपनियाँ जिनका कम से कम 10, 15, 20, 100 देशों में व्यापार चल रहा हो, ऐसी कंपनियाँ बहुत भारी संख्या में आ रही हैं। ये क्यों संभव हो रहा है? वैश्वीकरण के कारण। चौथी, और अंतिम विशेषता जिसे हम कहते हैं national macro economic policies. Macro economic policy जो होती है नेशनल, उसका एक तरीके से अस्तित्व कम हो जाता, क्योंकि जो देश की जो इकोनॉमिक पॉलिसी होती है उसमें काफ़ी हद तक वैश्वीकरण से जुड़े हुए सिद्धांतों का दबदबा बढ़ जाता है। उस हद तक हम स्वतंत्र नहीं रहते अपनी आर्थिक नीतियों को बनाने के लिए। और यहीं पर मैं आपका ध्यान पुनः उस बिंदु की ओर ले जाना चाहूँगा जिसे मैंने पूर्व में सार्वभौमिकता के संबंध में कहा था। हमारी कुछ हद तक संप्रभुता, सार्वभौमिकता पर चोट पहुँचती है, ऐसा एक विरोधी खेमे का कहना है। इस पर हम आगे फिर विस्तार से और समझेंगे। इस प्रकार इन विशेषताओं को समझने के बाद अब हम थोड़ा जानें कि अंतर्राष्ट्रीयकरण और वैश्वीकरण में अंतर क्या है। दो शब्द हैं, इंटरनेशनलाइजेशन और GLOBALIZATION. आपका ध्यान मैं दूसरे दो शब्दों पर देना चाहूँगा। भारत में हम लोग मॉडर्न हो रहे हैं या पश्चिमी हो रहे हैं, वेस्टर्नाइजेशन या मॉडर्नाइजेशन? भारत के लोग किस ओर अग्रसर हैं और दोनों में बेहतर क्या है, मॉडर्नाइजेशन या वेस्टर्नाइजेशन? इस पर लोगों की बहुत अलग अलग टिप्पणियाँ हैं। आपके लिए ये फूड फॉर थॉट है, सोचने के लिए एक मसाला। जिस प्रकार मॉडर्नाइजेशन बनाम वेस्टर्नाइजेशन को लेकर वाद विवाद होता है, उसी प्रकार वैश्वीकरण बनाम अंतर्राष्ट्रीयकरण को लेकर भी विवाद है। और लेकिन इसको हम अंतर को थोड़ा सा स्पष्ट करें। वैश्वीकरण और अंतर्राष्ट्रीयकरण एक तरीके से कुछ हद तक इनमें समानता है। समानता क्या है? दोनों ही विश्व से संबंधित हैं, दोनों ही पारंपरिक निर्भरता से जुड़ी हुई हैं, जिसमें एक दूसरे पर निर्भरता की बात होती है। लेकिन अंतर क्या है? समानता तो हमने दो देख ली, अंतर यह है कि अंतर्राष्ट्रीयकरण में जहाँ मुख्यतः राष्ट्रों के मध्य बढ़ते संबंधों का इंटीग्रेशन शामिल है, राष्ट्रों के मध्य बढ़ते संबंधों का इंटीग्रेशन, वहीं वैश्वीकरण में राष्ट्रों के अलावा व्यक्ति और अन्य चीजें भी जुड़ी हुई हैं। अंतर्राष्ट्रीयकरण का संबंध राष्ट्रों के बढ़ते संबंध से, वैश्वीकरण का संबंध राष्ट्र से ज्यादा, राष्ट्र से बाहर निकलकर व्यक्तियों को भी जोड़ने की, उसके साथ ही अन्य समूहों को भी जोड़ने की, उनके बीच बढ़ती हुई अंतःक्रिया वैश्वीकरण कहलाती है। दूसरे शब्दों में आप समझ सकते हैं कि अंतर्राष्ट्रीयकरण वैश्वीकरण का ही तो एक हिस्सा है। वैश्वीकरण का दायरा बड़ा है, अंतर्राष्ट्रीयकरण का दायरा छोटा है। ये भी एक अंतर है। दूसरा, बिना अंतर्राष्ट्रीयकरण के वैश्वीकरण संभव नहीं है। और वैश्वीकरण यदि हो रहा है तो स्वाभाविक रूप से अंतर्राष्ट्रीयकरण भी हो रहा है। ये आपको समझना होगा। दूसरा अंतर जो है वो वैश्वीकरण में अंतर्राष्ट्रीयकरण, वैश्वीकरण में अंतर्राष्ट्रीयकरण शामिल है जैसा मैंने कहा, अर्थात वैश्वीकरण का दायरा बहुत ज़्यादा व्यापक है। इसमें राजनीतिक पहलू भी आते हैं, आर्थिक पहलू भी आता है, सामाजिक, सांस्कृतिक, वैचारिक और अन्य सभी आयाम जिनका मैंने पूर्व में जिक्र किया है वे वैश्वीकरण की प्रक्रिया में आते हैं। लेकिन अंतर्राष्ट्रीयकरण की बात करें तो केवल राज्यों के बीच के संबंध का उससे ताल्लुक होता है। तीसरा अंतर और अंतिम अंतर GLOBALIZATION बनाम इंटरनेशनलाइजेशन में क्या है? अंतर्राष्ट्रीयकरण की तुलना में वैश्वीकरण जो है वो एक नई प्रवृत्ति है। नई प्रवृत्ति से तात्पर्य यह है कि यदि हम आज के काल में देखें तो ज़्यादा नहीं तो करीब 50-60 वर्ष पुरानी प्रक्रिया है, उससे ज़्यादा पहले की नहीं। ये रीसेंट पास्ट की गगल और इसके पीछे किस चीज़ को श्रेय जाएगा? वैश्वीकरण के बढ़ते प्रभाव या बढ़ते वैश्वीकरण के लिए हम किस चीज़ को कारण मानते हैं? जैसा मैंने बिल्कुल प्रारंभ में बताया था, दो कारण। कौन से? संचार माध्यमों का बढ़ता प्रभाव और आवागमन, औद्योगिकीकरण। तो इस प्रकार वैश्वीकरण जो है वो एक रीसेंट प्रक्रिया है, आधुनिक प्रक्रिया है, नई प्रवृत्ति है और इसमें सभी तरह की चीज़ों का आदान प्रदान जुड़ा हुआ है। इसकी गति भी बड़ी तीव्र है। क्यों तीव्र है? क्योंकि इसके लिए भरसक प्रयास किया जा रहा है विश्व स्तर पर कि किसी भी तरह की बाधाएं, अवरोध इस आदान प्रदान के मार्ग में न हो। मैकुलन के अनुसार इन साधनों के कारण जो वर्ल्ड है वो एक वर्ल्ड विलेज बन गया है, जिसे हम ग्लोबल विलेज कहते हैं। प्रारंभ में भी इस शब्द का आपको ज़िक्र किया गया था, ग्लोबल विलेज। अब विलेज शब्द क्यों जुड़ा हुआ है, ग्लोबल वर्ल्ड क्यों नहीं? विलेज इसलिए क्योंकि एक गाँव जो होता है वो गाँव हर दृष्टि से अपने तई आत्मनिर्भर रहता है। गाँव स्वयं में मार्केट है सभी चीज़ों का, गाँव स्वयं में सारे उत्पाद भी हैं, उत्पादन भी है, और गाँव में ही क्रय विक्रय के लिए जो आदमी चाहिए, पूंजी चाहिए, सब कुछ गाँव में। अर्थात एक गाँव जो है वो स्वयं में एक दुनिया है। इसको लेकर कहा जा रहा है कि विश्व भी एक गाँव की तरह स्वयं में एक परिपूर्ण दुनिया हो गई है और इसलिए शब्द है ग्लोबल विलेज। इतना जानने के बाद अब हम अगले बिंदु पर आते हैं और वह है वैश्वीकरण या भूमंडलीकरण का विकास। जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये एक रीसेंट प्रक्रिया है, गत कुछ वर्षों में बढ़ी है, 40 वर्ष 50 वर्ष। तो थोड़ा इतिहास हम जानें। लगभग तीन दशक पहले आर्थिक और राजनीतिक संबंधों का भूमंडलीकरण नहीं हुआ था, लगभग तीन दशक पहले। अर्थात इतनी नई घटना है कि हम इसे इस बीसवीं इक्कीसवीं शताब्दी के प्रारंभ से ही देख सकते हैं वैश्वीकरण की प्रक्रिया की शुरुआत। आखिर इसमें ऐसी क्या बात हुई जो अचानक वैश्वीकरण प्रारंभ होता है और इतनी तीव्रता से गति पकड़ता है? सोवियत संघ का आपने नाम सुना होगा, USSR, Union of Soviet Socialist Republic, जिसे रूस कहते थे। लेकिन वास्तव में रूस एक देश का नाम है, पूर्व में वह था सोवियत संघ। और सोवियत संघ का अस्तित्व 1990 तक ही था, उसके बाद वह पूरी तरह टूट गया, विघटित हो गया और 15 नए राष्ट्रों में बना। उसमें से एक राष्ट्र का नाम है रूस। मैं बात कर रहा हूं 1990 के समय की। भूतपूर्व सोवियत संघ हम उसे कह सकते हैं। भूतपूर्व सोवियत संघ 1990 के पहले एक महाशक्ति के रूप में था। और दूसरी महाशक्ति कौन सी थी? अमेरिका, संयुक्त राज्य अमेरिका, यूएसए बनाम यूएसएसआर। इन दोनों के बीच में बड़ी प्रतिद्वंदिता थी। किस बात को लेकर? विश्व में अपनी वर्चस्वता को बनाए रखने के लिए। इस वर्चस्वता को लेकर आपने शीत युद्ध के अध्याय में और उसके अलावा दो अन्य अध्यायों में, दो ध्रुवी विश्व और फिर समकालीन विश्व में अमेरिका का वर्चस्व, इस पर आपने विस्तार से पढ़ा है। तो मैं उस विस्तार पे ना जाकर के संक्षिप्त में थोड़ा सा ये बताऊँगा कि आखिर ये दो देशों के वर्चस्वता का मुद्दा कितना गहरा था और आखिर क्यों ये दो महाशक्तियाँ एक दूसरे के प्रति इतना खौफ खाई हुई थी। कारण था विचारधारा का। विचारधारा का जो झगड़ा था उसको लेकर पूरे विश्व दो खेमों में बढ़ गया। सभी देशों के बीच में राजनयिक और आर्थिक संबंध नहीं थे, क्योंकि वे दो खेमे में बटे हुए थे। हाँ, भारत जैसे, भारत और भारत जैसे कुछ अन्य सौ देश इस दो खेमे के विभाजन से हटकर एक तीसरा खेमा बनाए हुए थे, जिसे हम नॉन अलाइंड खेमा कहते हैं, गुट निरपेक्ष खेमा। अब जब दो खेमों में बटा तो निश्चित रूप से आदान प्रदान भी नहीं था एक दूसरे के बीच। संयुक्त राष्ट्र संघ की सदस्यता तो व्यापक थी, किंतु सोवियत संघ, पूर्वी यूरोप और उसके कुछ अनुगामी देश जो एशिया और अफ्रीका में थे, वे संयुक्त राष्ट्र संघ की कुछ महत्वपूर्ण संस्थाओं के सदस्य नहीं थे। मैं आपको पुनः दोहरा दूँ, संयुक्त राष्ट्र संघ यद्यपि एक वैश्विक संस्था थी, लेकिन वैश्विक होते हुए भी एक खेमा जिसका नेतृत्व सोवियत संघ कर रहा था, वह खेमा पूर्ण रूप से इन संस्थाओं से नहीं जुड़ा था, जिनमें हम बा, बात कर सकते हैं वर्ल्ड बैंक की, जिसमें हम बात कर सकते हैं अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की और गैट की। वर्ल्ड बैंक विश्व कोष, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, आईएमएफ इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड और उसके अलावा गैट, आपने पढ़ा है जीएटीटी। ये जो संस्थाएँ थी इनका संबंध मुद्रा के प्रचार प्रसार, व्यापार और आर्थिक विकास को लक्ष्य में रखकर ये संस्थाएँ बनी थी और इनमें ये वाले देश शामिल नहीं थे जिनका नेतृत्व सोवियत खेमा कर रहा था, सोवियत संघ कर रहा था। दो खेमों में विश्व का जो विभाजन होता है, उस विभाजन के परिणाम स्वरूप सैद्धांतिक रूप से भी ये दोनों अलग रहते हैं। ऐतिहासिक दृष्टि से भी इनका अपना अलग अलग इतिहास रहा है। इसके पीछे पृष्ठभूमि की यदि बात करें तो थोड़ी सी पृष्ठभूमि आपको ये समझना होगा कि सोवियत संघ की जो आर्थिक व्यवस्था थी वो साम्यवादी व्यवस्था थी, वहाँ साम्यवाद था। साम्य का अर्थ क्या है? समानता। यानी ऐसी विचारधारा जिसमें समानता पर बहुत ज़्यादा जोर दिया गया। और दूसरी ओर पूंजीवादी व्यवस्था थी जिसका प्रतिनिधित्व अमेरिकी खेमा और उससे जुड़े हुए देश कर रहे थे। ये व्यवस्था या विचारधारा दोनों एक दूसरे के कट्टर विरोधी थी, बल्कि दोनों में 36 का आंकड़ा था। आखिर बात क्या थी? सोवियत खेमा मजदूरों की अहमियत करता था। सोवियत खेमा धनाढ्य वर्ग को तिरस्कृत करता था। सोवियत खेमा सभी आर्थिक जो पहलू हैं, जिसे मैंने फैक्टर्स ऑफ़ प्रोडक्शन कहा है, लैंड लेबर कैपिटल ऑर्गेनाइजेशन, इस पे पूरे सरकारी नियंत्रण की बात करता है। दूसरी ओर संयुक्त राष्ट्र संयुक्त राज्य अमेरिका के नेतृत्व वाला खेमा पूंजीवादी खेमा कहलाता था, कैपिटलिस्टिक। जैसा कि शब्द से स्पष्ट है, इनका पूरा विश्वास पूंजी पर था, कैपिटल पर था। अर्थात ये जो चारों फैक्टर्स ऑफ़ प्रोडक्शन हैं, ये चारों फैक्टर्स ऑफ़ प्रोडक्शन निजी हाथों में ही रहना चाहिए, ऐसा अमेरिका और उसके आ, उसके खेमे के देशों का विचार था। अब आप समझ सकते हैं कि दोनों खेमे की विचारधारा कितनी विरोधी थी। सरकारी, पूर्ण सरकारी नियंत्रण बनाम पूर्ण निजी नियंत्रण। जब ऐसी व्यवस्था होगी तो टकराहट स्वाभाविक थी। समाजवादी व्यवस्था जिसे साम्यवादी व्यवस्था कहते हैं, वहाँ पर सत्ता की निरंकुशता रहती है। पूरी राजनीतिक व्यवस्था पूरी तरह शासन के हाथ में रहती है। राजकीय स्वामित्व वाली केंद्र नियोजित योजनाएँ लागू होती हैं और किसी भी तरह की स्वतंत्र विचारधारा, किसी भी तरह की स्वतंत्रता, उसका कोई स्थान इस व्यवस्था में नहीं रहता। उल्टे अमेरिका में सरकार जो है वह मात्र एक पैसिव स्पेक्टेटर रहती है। सरकार का काम केवल इतना ही रहता है कि वह वहाँ के देश की सीमाओं की सुरक्षा करे, लोगों के विदेशी आक्रमण से सुरक्षा करे और कानून व्यवस्था की स्थिति को बनाए रखे। बाकी सारे कार्य, सारी आर्थिक व्यवस्था निजी हाथों में, अर्थात सरकार की दखलंदाजी शून्य। दूसरी ओर सोवियत संघ की व्यवस्था में सरकार की दखलंदाजी निरंकुशता की कगार पर। इस प्रकार दो तरह की आर्थिक व्यवस्थाओं, वैचारिक व्यवस्थाओं का टकराव दो खेमों को जन्म देता है।